तखना खिंचाओ तखना खिंचाओ से जुड़ी साउधानिया आर्थराइटिस से पीडित व्यक्ति इस आसन को न करें तखने या पैर की चोड़ से पीडित इस अभ्यास से परहेज करें पैरों में दो इंच का अंतर बनाएं धीरे से दोनों हाथ कमर पर ले जाएं धीरे से दाएं पैर को जमीन से एक फिट की उचाई पर उठाएं शरीर को संतुलित करते हुए दाएं पैर के पंजे को उपर की तरफ खींचे पंजे को नीचे की तरफ लेकर आएं धीरे से उपर ले जाएं दुबारा पंजों को बाहर करें इसी तरह यह अभ्यास दो बार और दोराएं मध्यम भाग में वापस लाएं और पैरों को वापस लाकर विश्राम करें यही अभ्यास बाएं पैर के साथ दोराएंगे बाया पैर जमीन से एक फीट की उचाई पर उठाएं शरीर को संतुलित करते हुए बाएं पैर के पंजे को उपर की तरफ खीचें धीरे से पंजे को नीचे की ओर ले जाएं पंजा उपर ले जाएं मध्यम भाग में वापस आएं और धीरे से दोनों पैरों को मिलाएं और विश्राम करें तखना खिचाओ के लाब तखने के गठिया को सही करता है पंजे को मजबूती परदान करता है तखने के लाएं पंजे कि लाएं तखने की दोनों में पर ले जाएं